हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Routes 2 Roots के आज की Theatre Class में। तो मेरा नाम है मनु, ये है Theatre Class. चले आज की क्लास शुरू करते हैं। आज की क्लास का टॉपिक है how to look for emotional and mental state. Emotional and mental state. मैं जहां तक मेरी सोच है, मुझे लगता है कि आपको बस एक वर्ड समझ में आया होगा, Mental State. तो आपको लग रहा हो state Delhi, Rajasthan, Alwar, sorry UP, Odisha, Odisha state आपको ये लग रहा होगा। इमोशनल, इमोशनल हो गए, इमोशनल ये हो गया। बट मेंटल आपको समझ में आ रहा होगा। मेंटल मेरी क्लास में वो जो लड़का है जो बहुत ही नलायक है, मेंटल, अरे वो तो मेंटल। या आपको लग रहा हो मेरा भाई मेंटल, या आपको लग रहा हो मेरी बहन वो मेंटल। मेंटल यही लगते हैं और कोई मेंटल होता नहीं। लेकिन ये बेटा मेंटल अलग है, ठीक है। अभी इस पे आएंगे, ये अभी आपके दिमाग में मैंने डाल दिया how to look for emotional and mental state. कैसे देखें सामने वाले की Emotional State को, कैसे समझें, कैसे अंडरस्टैंड करें। ओके, पहले आते हैं बेटा नॉर्मल टॉपिक हमारा रोज का, पोस्चर। थोड़ा सा पोस्चर स्ट्रेट करें, सीधे बैठ जाएं। ये जो आगे ऐसे उकड़ू होके बैठे हैं, बिल्कुल कुबड़ सा निकाल के ऐसे यूं होके देख रहे हैं, यूं या यूं होके देख रहे हैं, यूं। बेटा सीधे हो जाओ, एकदम सीधे हो जाओ। जबान को ऊपर लगा लो, ये जो दांत वाला हिस्सा है ना, इसके ऊपर ये जो स्किन होती है, ऊपर वाली स्किन, जबान को उस पर टच कर लो। मुंह का कोई योगदान नहीं है। नाक से सांस लेते हैं, नाक से छोड़ते हैं। नाक से सांस लो, नाक से छोड़ो, और बेटा रिलैक्स होके छोड़ो। मैं नकल करने को कह रहा हूं ना, तो कुछ ऐसे करेंगे, ऐसे नहीं। नॉर्मल सेल्फ एटीट्यूड, एरोगेंस, अपना ईगो, उसको ध्यान में रखो। सांस लो, सांस छोड़ो। ये लंग्स ऐसे चौड़े होंगे, चाहे आप चेक कर सकते हैं। शोर मत करना, साइलेंस रहो, साइलेंट रहो। बैक को स्ट्रेट रखो, मुंडी को स्ट्रेट रखो, सामने देखो और सांस लो, सांस लो, रिलैक्स, बहुत अच्छा फील होगा। देखो सुबह से आए हुए बेटा, पांच बजे के उठे हुए हो गए, छह बजे के, सात बजे के उठे हुए हो गए, पहुंचे हो गए क्लास, कंसंट्रेशन, खाना खाना। छोटे बच्चों इतना कंसंट्रेट हो भी नहीं पाता। मैं मानता हूँ इतने सारे वर्ड्स, इतने सारे वर्ड्स, टेक्स्ट लिखना लिखना लिखना, पता नहीं क्या क्या बातें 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 बातें। मैं भी बातें ही कर रहा हूँ, मैं भी पका ही रहा हूँ। एनीवेज जो भी है, फोकस फोकस फोकस, सांस लो, रिलैक्स, अपनी बॉडी को रिलैक्स फील कराओ। भूल जाओ क्या हुआ है, भूल जाओ तुम क्या करोगे, भूल जाओ वो बस आने वाली है, भूल जाओ मैं लेट हो रहा हूं, भूल जाओ बस निकल जाएगी, भूल जाओ पहली सीट पे बैठ के जाऊंगा, भूल जाओ कि पीछे वाली सीट मिलेगी, सब भूल जाओ। घर पे जाके गेम खेलना है, डांट खानी है, सोना है, खाना खाना है, सब भूल जाओ। रिलैक्स, अल्टीमेट टूल है लाइफ का रिलैक्स। कुछ नहीं पता बेटा घर पे जाके सोने को मिले ना मिले, यहीं पे सो जाओ, रिलैक्स करो। सबसे अल्टीमेट चीज है रिलैक्स। कभी भी खाली हो ये एक्सरसाइज करो, एकदम मुंडी स्ट्रेट, सामने देखो, आंख बंद करो और रिलैक्स।
आंख खोल भी लो लेकिन रिलैक्स। सांस लो बेटा, सांस लो, सांस छोड़ो, गहरी सांस लो, गहरी सांस छोड़ो। टॉपिक पे आते हैं, how to look for emotional and mental state. दिमाग की अवस्था। एक टीचर है आपकी क्लास में जो कि बहुत खड़ूस हैं, क्या कर रहे हो ये तुम, यू आर यू इडियट। एक टीचर है, बेटा ऐसे मत करो ना, बेटा अच्छा लगता है, मत करो, डोंट डू दिस. दो टीचर हैं क्लास में, एक बड़ी गुस्सैल है, एक बहुत नॉर्मल है, बहुत सॉफ्ट है, बहुत लाइट हार्टेड है। क्यों? Mental State, उनकी थोड़ी Mental State ऐसी हो रही है इसलिए वो ऐसे हैं, ठीक है। उनकी Mental State शुरुआत से ऐसी है, या उनको जो शुरुआत में जब उन्होंने टीचिंग स्टार्ट करी उनको बच्चे ऐसे मिले हैं, वो ऐसे ही हो गए। उनकी Mental State है कि बच्चे सारे निकम्मे होते हैं, ये मानते नहीं है, इनको मारो चार चाटे तभी सुधरेंगे ये। उनकी Mental State ऐसी है बेटा, इसको आप अंडरस्टैंड करिए। डोंट से वो तो बड़े खड़ूस है, वो तो बड़े खड़ूस है, ये एक वर्ड में हम बड़ी जल्दी जज कर लेते हैं, this is not right, this is not correct. उनकी Mental State ऐसी, वो ऐसे बिहेव करते हैं। एक टीचर है बहुत सॉफ्ट हार्टेड है, इनकी Mental State ऐसी है क्योंकि इनको बताया गया, इनको लगता है कि बच्चे सुधर जाएंगे, इन्होंने देखा है कि बच्चे सुधर रहे हैं, बच्चे अच्छे हैं, खुद को सेल्फ को ऐसे ही ट्रीट करते हैं वो। ये Mental State है। अपब्रिंगिंग, शायद उन टीचर्स के पेरेंट्स थोड़े ऐसे हों जो थोड़े गुस्सैल हों, तो इसलिए वो थोड़ा खड़ूस हो जाते हैं, थोड़ा अड़ियल हो जाते हैं। इसको समझिए। घर पे आपके पेरेंट्स हैं, आपकी आपके पापा से बनती होगी, आपको आपकी मम्मी पसंद नहीं होंगी, आपको आपकी मम्मी पसंद होगी, पापा से नहीं बनती होगी, या आपको लगता हो पापा तो बड़े एरोगेंट है, पापा तो बड़े एटीट्यूड में रहते हैं, पापा तो बड़े ईगो में रहते हैं, मैं कुछ भी कर देती हूँ पापा बुरा मान जाते हैं, मैं कुछ भी मम्मी के साथ करती हूँ मम्मी बुरा नहीं मानती। Mental State, Mental State बेटा, Mental State. या मम्मी बुरा मान जाती है, उनको लगता है कि यार ये सुधरेगा नहीं, अगर मैं बहुत प्यार से बात करूंगी ना तो ये सुधरेगा नहीं, अकड़ना पड़ेगा तभी जाके सुधरेगा। Mental State, ये Mental State है, इसको समझो। क्लास में एक लड़का है, उसके नब्बे नब्बे नंबर आ रहे हैं सौ में से, एक लड़का है उसके ट्वेंटी नंबर आए हैं एग्जाम में, थर्टी, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सेवन, छह सब्जेक्ट में ऐसे नंबर आए हैं। क्या है ये? दोनों वही है बेटा, Mental State, Mental State. उसकी Mental State है कि उसको पढ़ाई में मन लगता है, दूसरे का नहीं लगता, मन दिमाग नहीं लगता। और भी बहुत सारे रीजन होते हैं। दूसरा, जिसके नब्बे नब्बे नंबर आ रहे हैं उसको पता है मेरे फादर की इनकम इतनी नहीं है, मेरी फैमिली बैकग्राउंड इतना अच्छा नहीं है, मुझे पढ़ना पड़ेगा चाहे कुछ हो जाए। उसका मेंटल फैब्रिक ऐसा बना हुआ है, वो पढ़ता है, वो पढ़ता है, नहीं समझ में आया वो क्रैम करता है, वो रटता है। दूसरा, उसको लगता है मेरे फादर पे तो सब कुछ है तो क्या करना, छोड़ो। या दूसरे को ये भी हो सकता है कि क्या नाम है, फादर का भी कुछ नहीं है, ये तो मेरे से चल ही नहीं रहा, छोड़ो। उसका Mental State अलग है, उसका दिमाग कहीं और है, उसका दिमाग फिल्मों में है, क्रिकेट में है, उसका दिमाग सिर्फ वहीं चल रहा है। Mental State, Mental State, दिमाग कहीं एक जगह फोकस कर सकता है, उसका दिमाग कहीं और फोकस है, ठीक है। ये Mental State है, इसको समझें।
आपका भी ऐसे होगा। अभी आप लोग, कुछ लोग मेरी बातों को कोई इतना समझ पा रहा है, कोई इतना समझ पा रहा है, कोई इतना समझ पा रहा है। ये Mental States हैं आप लोगों के, ठीक है। अगर मैं आपसे अपनी क्लास के बाद पूछूं मैंने क्या-क्या बताया, तो कोई होगा जो मेरे को काफी कुछ बता देगा, कोई इतना बता पाएगा, कोई बिल्कुल नहीं बता पाएगा। ये Mental State है आप लोगों की, अलग-अलग Mental State होती है। रीजन क्या होता है? क्योंकि जो इतना समझ पा रहा है उसका जो बाकी का दिमाग लगा है वो कहीं और है। शायद उसका घर में गेम पे लगा हो कि फन स्कूल का गेम आया हुआ है वो खेलना है, नया गेम आया मैं तो वही खेलूंगा। वो खड़ा हुआ है मेरी बात सुन रहा है, लेकिन उसको ये कि गेम आया मुझे वो खेलना है, गेम आया मुझे वो खेलना है। या किसी को होगा क्रिकेट मैच है मुझे वो देखना है, या किसी को होगा अरे यार क्रिकेट मैच क्या नाम है क्रिकेट खेलने जाना है, वो गली में क्रिकेट खेल होंगे, पता नहीं क्या खेल होंगे, मेरा बैट भी उन पे मेरी बॉल भी उन पे, किसी को इसकी चिंता हो रही होगी। अंडरस्टैंड दिस थिंग। भाई है वो तो सो रहा होगा, अब मैं घर जाऊंगा मैं ही सारे काम करूंगा, ये करूंगा वो करूंगा, ये Mental State भी होती है। समझ रहे हैं आप? मेंटल स्टेट्स को समझें, आपकी हमारी सबकी अलग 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 Mental State है। ओके, सबसे बेसिक एग्जांपल पे आते हैं, शेर। एक जवान शेर, शेर कैसा होता है? लाइक दिस। एक जवान शेर है लेकिन he is behaving like this. क्या हो गया? शेर डिजीज्ड है, शेर बीमार है। तो क्या होता है बीमार से? Mental State बदल जाती है, दिमाग की सोचने की शक्ति बदल जाती है। जो बीमारी है उसने उसे कवर कर रखा है, उसके दिमाग पे असर पड़ा है, उसे उसका Mental State बदल गया। वो जवान शेर है यार, जवान शेर कहां से कहां फुदक जाता है, कैसी दहाड़े लगाता है, लेकिन वो ऐसे उसकी Mental State बदल गई है। अंडरस्टैंड दिस थिंग। जब आप बुखार होता है आपको, आप कैसे बिहेव करता है? बुखार देखो सब बच्चों को होगा, मैं इसलिए बोलता हूं, आपकी मम्मी को बुखार होगा, कल मम्मी ने इतना डांटा आपको, इतना जोर जोर से डांट रही थी आपको, आज मम्मी को बुखार हुआ हुआ है और मम्मी बेटा तू खाना खा लियो बाजार से लेके, छोले भटूरे लेके खा लियो, मैं तो देख तबीयत ठीक नहीं है, मैं सोने जा रही हूँ। कैसे कैसे देखो कैसे बॉडी लटक गई, सब कुछ वही है यार, बॉडी आंख भी वही है, सब कुछ वही है, क्या हुआ अंदर? बुखार हो गया, क्या हुआ? इफेक्ट करा ब्रेन पे, दिमाग पे, उनकी Mental State बदल गई है। Understand this thing. Tiredness, sadness, ये जो इमोशनल स्टेट है वो सैडनेस की इमोशनल स्टेट है अभी मम्मी की। बेटा तू खाना खा लियो, मैं बहुत देख बुखार है, देख छोले भटूरे लेके खा लियो बाजार से, पैसे पर्स में पड़े पचास रुपये सौ रुपये जितना है खा लियो तू, है काको उसको बोल दियो वो जो बड़ा भैया है तेरा वो लेके आ जाएगा, जो भी है वट एवर। सैडनेस की इमोशनल स्टेट में बात हो रही है, बदल गई Mental State. कल तक तो मम्मी बिल्कुल सही थी, कल तो इतना मारा है, चार चाटे लगाए मेरे, खींच खींच के लाल कर दिया मुझे, और अब देखो बदल जाता है बेटा, हर Mental State बात बात में बात बात में बदलती है। अभी मैं आपको समझा रहा हूं मेरी अलग है, अभी कैमरा बंद होगा मेरी Mental State अलग है, अभी मैं घर जाऊंगा मेरी Mental State अलग हो जाएगी, क्योंकि मैं थक जाऊंगा, मेरा गला सूखेगा, ऐसा लाइक दिस। अंडरस्टैंड करें Mental State को। चलो ठीक है, अब एक और एक्सरसाइज करते हैं। मैं एक एक्सरसाइज करते हैं, गेस गेम खेलेंगे, गेस गेस। ओके ओके, बताइए क्या हुआ है? क्या कोई स्कूल का बच्चा बताएगा क्या हुआ है? इस इंसान की Mental State क्या है? Something, tell me, tell me something. Okay, now tell me क्या है Mental State? मैं फिर से कर देता हूं। टेल मी Mental State क्या है यहां पे? Mental State कैसी हो जाती है? बदल जाती है। नॉर्मल घर से तो नॉर्मल निकला होगा, या ये हो सकता है कि लेट हो गया तो भाग भाग के जा रहा है। वजहें बहुत सारी हैं। भाग भाग के जा रहा है, लेट हो गया, तेरी गलती थी तू लेट उठा, भाग भाग के जा रहा है तो थक गया। नॉर्मल चलता तो कहां थकता तू, तेरी स्पीड ही तेज हो गई, लेट हो रहा है तू। तो बता, इससे पता क्या चलता है? लेजी है वो, आलसी है वो। अंडरस्टैंड करें इस बात को, ठीक है बेटा? ओके, एक और Mental State है, बट ये एनिमल की है। ओके, बताएं क्या है ये? समझते हो ना, गली में मतलब कुत्ता भौंका है ना, कुत्ते ऐसे ही भौंकते हैं ना आपस में, लंबा कुछ वाह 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 करते रहते ना। Very good. ओ ओ ओ ओ ओ क्या हुआ इस डॉग को? This is a dog, I am trying to resemble a dog. इसकी Mental State बताएगा कोई? क्या हुआ इसे? गैस करो। ठीक है बेटा, बेटा Emotional State, Emotional State होती है कि हमारा सैडनेस कितनी आ गई इस वाली स्टेट में। अभी जो मैंने आपको एग्जांपल दिया वो सैडनेस की स्टेट थी। अभी एक और आते हैं, अब ये स्टेट, इसमें Emotional State बदल देते हैं, आपको Mental State बतानी है, Emotional State थोड़ी सी बदल देते हैं, पता तो चल ही जाएगा क्या है। कोई Mental State बताएगा? वो सलाम कर रहा है। देयर आर सेवरल रीजंस कि इंडिया गेट पे परेड हो रही है 26 जनवरी की, उसमें जो होता है उस पे चढ़े हुए होते हैं, व्हाटएवर that tank वाली जो वो निकलते हैं, जो जुलूस निकलता है उसमें सलाम कर रहा है। देयर सेवरल रीजंस कि उसने कुछ करा है जो उसको वो मिल रहा है, सेवरल रीजंस। यस, आपने बहुत अच्छा पकड़ा, सलाम कर रहा है। Mental State क्या है? प्राइड। Emotional State क्या है? प्राइड। अच्छा, गर्व महसूस कर रहा है, एक हैप्पीनेस का फीलिंग है इसमें, ठीक है, समझो इस बात को, हैप्पीनेस का फीलिंग। एक और आते हैं हैप्पीनेस के फीलिंग पे, क्या है Mental State, क्या है इस आदमी की, कौन है ये, कौन है? स्पोर्ट्स पर्सन। हाँ, there is a possibility, there is a possibility, हाँ ठीक है, कोई हाई पावर का आदमी है, स्पोर्ट्स पर्सन। वैसे मेरा स्पोर्ट्स पर्सन वो था नहीं, लेकिन लगा होगा क्योंकि विराट कोहली भी ऐसा जेस्चर करता है या राफेल नडाल करता है। देखा जाए तो मैंने स्पोर्ट्स पर्सन से ही कॉपी करा था इसे। एनीवे, गुड, वेरी गुड। एक दो और चीजें मैं आपको बताता हूं बेटा। देखो, घर पे हम कभी रिलेशनशिप्स हमारे होते हैं, पेरेंट्स से, भाई से, बहन से, कभी कभार किसी बात पे लड़ाई होती है, फिर उसके बाद वो नॉर्मल हो जाते हैं, फिर उसके बाद नॉर्मल खाना खा रहे होते हैं, फिर हम साथ में जा रहे होते हैं, फिर हम साथ में घूमने जा रहे होते हैं, साथ में पिक्चर देखते हैं। ये क्या है? अलग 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 मेंटल स्टेट्स हैं हमारी। पिक्चर देखने में अलग Mental State है, खाना खाने में अलग Mental State है, कोई बात हो गई, कपड़े नहीं धोए तो उस पर Mental State अलग है, खाना था खाना ऐसे ही छोड़ दिया, वहां पे रख दिया, मम्मी मारने आ गई, वहां अलग Mental State है। समझ रहे हैं आप? ये सब अलग अलग चीजें हैं। पीरियड्स, क्लास के जो हमारे क्लास के जो पीरियड्स होते हैं फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स के, हमारा Mental State पहले पीरियड में अलग है। क्लास टीचर आएंगी, क्लास टीचर बहुत खड़ूस हैं, खड़ूस इन सेंस की बहुत गुस्सैल हैं, तो हाँ तब हमारा Mental State अलग है, उन टीचर का Mental State अलग है। एक टीचर आती है संस्कृत की, मानो आ गई लैंग्वेज की, हिंदी की टीचर आ गई, Mental State अलग है। टेस्ट वेस्ट है नहीं, टेस्ट होते हैं तब Mental State अलग है। मानो टेस्ट रख दिए टीचर ने, कैसे हमारा Mental State बदल जाता है? टेंशन, पढ़ा है नहीं किसी ने, कैसे Mental State अलग है। उसमें भी और Mental State अलग हो जाता है, किसी ने पढ़ा है किसी ने नहीं पढ़ा है, कितना Mental State अलग है। जिसने पढ़ा वो तो चाहेगा हाँ भाई टेस्ट हो जाए, कैसे भी हो जाए, मेरे तो नंबर आएंगे, बढ़िया बाबा ही होगी घर में, अभी आ जाए टेस्ट। लेकिन जिसने नहीं पढ़ा उसका Mental State अलग है, भगवान टेस्ट ना हो, भगवान बारिश आ जाए, भगवान बाढ़ आ जाए, स्कूल में इतना पानी भर जाए कि बस सब भीग जाए, आंसर शीट भीग जाए। ये Mental State अलग है। एग्जाम्स, एग्जाम्स हो गए, एग्जाम आपने कर दिया कर दिया कर दिया, आपको पता चला आपने जो आंसर लिखा वो तो किसी और का था, आपने इतना अच्छा रट्टा लगा रखा था, किसी और आंसर का आप वही लिख के आ गए। फिर आप उम्मीद करेंगे कि ओ एग्जामिनेशन सेंटर में आग लग जाए, पेपरों में आग लग जाए, बिल्कुल राख हो जाए, कुछ पता ही ना चले। ये होता है, Mental State बदलता है हमारा, छोटी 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 बातों पे बदल जाता है। गर्मी इतनी चल रही है, वाटर कूलर खराब हो गया, Mental State बदल गया हमारा। आपको पानी चाहिए था ठंडा, Mental State बदल गया। आपको चाहिए था कि भगवान बारिश हो जाए, मैं तो बारिश में भीगता भीगता जाऊंगा, बारिश इतनी हुई, बाढ़ आ गई, Mental State बदल गया। अरे अब कैसे जाएंगे, यहां यहां तक पानी आ रहा है, घुटनों तक, भीग के जूतों में पानी भर जाएगा, कल कैसे स्कूल आएंगे, फिर डांट पड़ेगी अगर छुट्टी ले ली तो। समझ रहे हैं आप? छोटी छोटी बातें, छोटी छोटी बातें हमारे Mental State को अफेक्ट करती हैं, छोटा छोटा कुछ ना कुछ। स्कूल में ऐसे ही बैठे हैं, स्कूल में ऐसे ही बैठे, पंखा चल रहा है, पंखा चल रहा है, पंखा बंद हो गया, पंखा खराब हो गया, Mental State बदल जाएगा आपका। पर गर्मी, पसीने, आपके पास हैंकी नहीं है आज, आपको टी शर्ट से पोंछना पड़ेगा, टी शर्ट गंदी हो गई तो फिर आपके पास दूसरा पेयर नहीं है, दूसरा पेयर तो घर पे सूखने को पड़ा हुआ है, अभी तक सूखा नहीं है, कल क्या पहनेंगे? There so many things, so many things, conflicts इतने हो जाते हैं, हमारे Mental State बदल जाता है। आप समझ रहे हैं इस बात को? ढूंढे ढूंढे चीज को ढूंढे, सामने वाले को समझे, छोटी छोटी बात को समझे। बस बात ये होती है हम जितने छोटे होते हैं हम उतनी बड़ी बात या छोटी बातों को समझते नहीं, बड़े होके भी समझते हैं लेकिन कुछ लोग उसे भी नहीं समझते। अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें। कोई अगर टॉपिक है, अगर आप स्कूल में पढ़ रहे हैं वो आपको समझ नहीं आ रहा है तो क्यों नहीं आ रहा है? आपका Mental State अलग है, आपका Mental State उसमें नहीं, आपका Mental State कहीं और है, इसलिए समझ में नहीं आ रहा है। बाद में समझ में आता है क्योंकि दिमाग इस वक्त कहीं और एक्वायर्ड है, दिमाग इस वक्त काम ही नहीं कर रहा है, इसलिए समझ नहीं आता है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इस एक्सरसाइज को जरूर लेना कि क्यों लैंग्वेज के जो सब्जेक्ट होते हैं उनमें नंबर आते हैं, क्यों मैथ्स में नंबर आ जाते हैं बाकी में नहीं आते। आपका दिमाग, आपकी Mental State ऐसी है, कैलकुलेटिव आपकी Mental State है।
कैलकुलेशंस में आपका Mental State ज्यादा अच्छा काम करता है, या किसी का साइंस में ज्यादा अच्छा है, एस्ट्रोनॉमी, धरती, धरती गोल, बाकी प्लैनेट्स वो कैसे होते होंगे, वहां ज्यादा अच्छा काम करता है। मेरा दिमाग इसमें ज्यादा अच्छा काम करता है, मैंने इसलिए साइंस लिया था। Mental state different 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 mental states. Business वाला हो जाता है, कोई कॉमर्स लेता है, बिजनेस Mental State हो जाता है, बिजनेस माइंडेड हो जाता है। ओके, कॉमर्स में बहुत ज्यादा आगे चला गया, पर आपको लेना पड़ेगा साइंस कॉमर्स के बिटवीन आपको चूज करना पड़ेगा। मैं इसलिए आपको वो ज्यादा बता रहा हूं। इन चीजों को ध्यान रखिए, हमारी लाइफ से रिलेटेड है ये, कोई अलग नहीं है। कोई ऐसा टॉपिक नहीं है कि हवा में उड़ के आया, आसमान से आ गया कि ऐसे ही टपका दिया, आज चलो बता दो, इस पे लेक्चर दे दो। नहीं, छोटी छोटी बातों को समझें। ओके, एक और एक्सरसाइज करते हैं, बस छोटी सी है, आपको गेस करना है, ये खुद आप कर सकते हैं मेंटल स्टेट्स की। R O U T S to R double O T S. Okay बेटा, what is this? Routes to roots क्या होता है? Routes मतलब रास्ते, Roots मतलब जड़े, जड़ों की ओर के रास्ते या रास्ते जो जड़ों को जाते हैं, Roots में जाते हैं। बताइए क्या है ये? ओके बेटा, अब बताओ कौन था ये? ऐसा कुछ इसमें गुस्सा या ऐसा कुछ था नहीं, ये समझा रहा था, ये न्यूट्रल की तरफ होता है। ऐसे कई टीचर्स आपको मिलेंगे जो न्यूट्रल होंगे, इसको समझना। ओके बच्चों, आज ये क्लास यहीं खत्म होती है, अगली क्लास के लिए फिर मिलते हैं, तब तक के लिए bye, thank you. Routes to roots.